दोस्तो कभी हार न मानना एक अद्भुद गुण है जो किसी भी व्यक्ति को सफलता की ओर ले जा सकता है। ये वह शक्ति है जो हमें चुनोतियों का सामना करने और अपने लक्षियों को प्राप्त करने में मदद करती है। द्रिणता के बिना हम आसानी से हार मान सकते हैं और अपने सपनों को छोड़ सकते हैं। इस वीडियो में हम कभी हार न मानने की शक्ती और इसके महत्व के बारे में जानेंगे। हम इस गुण के कुछ प्रसिध्ध हुदाहरन को भी देखेंगे और सीखेंगे कि हम इसे अपने जीवन में कैसे विकसित कर सकते हैं। चाहे अपने लक्षियों को प्राप्त करने के लिए आवश्यक है तो आईए इसे आज की बौध कहानी के माध्यम से समझते हैं कि द्रिड़ता क्या है और यह हमारे जीवन में कैसे परिवर्तन ला सकती है। इतनी तपस्या करते हैं क्या आप मुझे कोई ऐसा मार्ग बता सकते हैं जिससे मैं अपने बुरे वक्त से बाहर आ सकूँ। मेरा बहुत बुरा समय चल रहा है। दो वक्त की रोटी का इंतजाम करना भी मेरे लिए बहुत मुश्किल हो गया है। अब आप ही बताईए कि ऐसे बड़ी ग्यान की बातें करेंगे तो शायद मैं कभी समझ भी नहीं पाऊंगा। यह सुनकर महात्मा ने मुस्कुराते हुए कहा कि तुम एक काम कर सकते हो मेरा। उसने सामने की तरफ इशारा करते हुए कहा कि उस उंची पहाड़ी पर एक मंदिर है और उस मंदिर के पास चीटियों का एक घर है जहां पर हजारों चीटियां रहती है तुम्हें सुनने में बड़ा अजीब लगेगा लेकिन वह चीटियां उस मंदिर की जमीन को खराब कर देती है उस मिट्टी की उपजाओ शक्ति वह खत्म कर देती है जिसके कारण वहाँ पर कोई भी पेड या कोई भी घास पनप नहीं पाती है तुम मेरा एक काम करो उसके बाद मैं तुम्हें तुम्हारे सवालों के जवाब दूँगा तुम साथ दिन तक रोज उस पहाड़ी पर जाओ और उस चीटियों के घर को तहस नहस कर दो उसको तोड़ दो जब भी तुम्हें कोई चीटियों का घर दिखे मंदिर के आस पास तो उसे वहीं पर तहस नहस कर देना लेकिन याद रहे घर को तोड़ने में कोई भी चीन्टी मरने नहीं चाहिए इस बात को समझने का प्रयास करते हुए वह युवक वहां से चला गया शायद उसको कुछ समझ में नहीं आया था कि महात्मा जी ऐसा क्यों करवा रहे है वह तो उन चीटियों पर अन्याय कर रहे है उनका घर तुड़वा रहे है उन्हें नुकसान पहुँचा रहे है आखिर कौन महात्मा ऐसा करेगा लेकिन फिर भी उस महात्मा की बात मानते हुए वह अगले दिन से ही पहाड़ी पर जाना शुरू कर देता है जब वह पहले दिन पहाड़ी पर पहुँचता है तो देखता है कि बहुत सारी चीटियां अपना खाना जुटाने में लगी हुई है, सारी चीटियां कतार से चल रही थी और अनाज के छोटे छोटे कण उठा कर अपने घर में जमा करती जा रही थी, ये देखकर पहले तो उस युवक का मन कमजोर पड़ गया, उसने सोचा कि ये इतनी महनत करके अपना घर भर रही ह और मैं इनके घर को तबाह कर दूँगा, तो इनको कितना बुरा लगेगा, लेकिन फिर उसने उस महात्मा की बात याद करते हुए उस घर को तोड़ना शुरू कर दिया, जल्द ही चीटियों में हाहकार मच गया, वह इधर उधर दौडने लगी, अभी तक जो कतार में चल पर लोट आया, उसका मन परेशान था, दुखी था, पश्चाताप से भरा हुआ था, फिर उसने अपने बिस्तर में रात में लेटे-लेटे ही सोचा, कि अब तो उन चीटियों का घर तबाह हो चुका है, अब वहाँ वापस जाने से क्या प्रयोजन है, अब क्या फाइदा ह क्योंकि चीटियों का घर तहस नहस करने के लिए महात्मा जी ने कहा था, जो मैं कर चुका हूँ, लेकिन फिर कुछ सोच कर अगले दिन उसने फिर से जाने का निश्चे किया, और अगले दिन सुबह सुबह उठकर वह वापस उसी पहाड़ी पर पहुँच जाता है, उसने घर के लिए सामान इकठा करने में जुटी हुई थी, उस आदमी को देख कर लगा कि यह चीटियां कितनी मूर्ख हैं, इनको पता है कि कल ही इनका घर इसी जगह पर तबाह किया गया है, और उसी जगह पर उन्होंने अपना नया घर भी बना लिया, और यह सोच कर वह आदमी हसने को हुआ, लेकिन फिर से महात्मा की बात याद करते हुए, उसने उन चीटियों का घर फिर से तबाह करना शुरू कर दिया, फिर से उन चीटियों में हलचल मच गई, और थोड़ी देर में वह चीटियां इधर उधर अपनी जान बचाने के लिए भागने लगी कुछी देर में उनका घर फिर से नश्ट हो गया, और वह युवक थोड़ा संतोश के भाव से कि इस बार तो मैंने अच्छी तरह से उस घर को तबाह कर दिया है, अब तो वह चीटियां यहाँ पर अपना घर बना ही नहीं पाएंगी, इसलिए जाने से पहले उसने उस घर ठंडा पानी भी डाल दिया, ताकि चीटियां वहाँ पर अपना घर न बना सकें, और इस तरह अपना कर्म पूरा करके वह युवक फिर से अपने घर लोट आया, आज रात में सोते वक्त फिर से वह इनसान यही सोच रहा था, कि क्या महात्मा यह सही काम करवा रहे हैं, क्य किसी का घर तबाह करना किसी सिद्ध पुरुष को शोभा देता है, क्या हो, अगर वह महात्मा सिद्ध पुरुष हो ही न, क्या होगा अगर वह मुझे बेवकूफ बना रहे हो, लेकिन फिर उसने निश्चय किया कि मैं अपने काम को पहले पूरा कर लेता हूँ, उसके उसने उनके घर को तबाह कर दिया था, और वह यह देखकर खुश हो जाता है कि वहाँ पर कोई भी घर नहीं था, सारी चीटियां वहाँ से भाग चुकी थी, अब उसने सोचा कि अब मेरा रोज रोज आने का क्या प्रयोजन, क्योंकि चीटियां तो अपना घर बदल चुक जब वह वापस मुड कर उस पहाडी से उस महात्मा की कुटिया की तरफ जाने लगा, तो उसने देखा, तो अचानक उसकी नजर एक और घरोंदे पर पड़ी, जो कि चीटियों का ही बनाया हुआ था, मतलब कि वह घरोंदा चीटियों ने ही बनाया था, और अब वह चीटि अपना घर यहां से बदल कर किसी दूसरी जगह पर बना लेगी, इसलिए उन्होंने मुझे साथ दिन आने के लिए कहा था, और यह विचार करके वह उसका नया घर भी तोड़ने के लिए पहुँच जाता है, जब वह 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 पहुँचा, तो चीटियों उसी तरह अपने का अपने नये घर में ला रही थी, अब यहां पर फिर से युवक का मन थोड़ा कमजोर पढ़ गया, क्योंकि वह खुद भी कमजोर था, खुद भी वक्त कमारा हुआ था, इसलिए उसके मन में उन चीटियों के प्रती दया का भाव उमड रहा था, उनके उपर उसे दया आ र बिना किसी चींटी को कोई नुकसान पहुँचाए, वह घर तबाह करना शुरू कर दिया, वक्त थोड़ा ज्यादा लगा, क्योंकि किसी भी चींटी को नुकसान ना पहुँचाने की शर्त महात्मा ने पहले ही रखी थी, इसलिए उसको बड़ी सावधानी के साथ उन घरो को तबाह करना था, लेकिन आखिरकार उसने उस घर को भी तबाह कर दिया, और उस घर को तबाह करने के बाद वह बड़े ही दुखी मन से, इस बार वह पहले से भी ज्यादा दुखी था, क्योंकि उसने उनका नया घर भी तोड़ दिया था, वह उन चीटियों को बसने ही न कितना बड़ा शैतान हूँ, कितना बड़ा दानव हूँ, पुराना घर तो छोड़ो, मैं उन चीटियों को कहीं भी बसने के लिए कोई जगय ही नहीं दे रहा हूँ, वह चीटियां मेरे बारे में क्या सोचती होंगी, वह कितना दुतकारते होंगे उस परमात्मा को जो मेरे द्वारा यह काम करवा रहा है, लेकिन फिर भी उसने अगले दिन जाने का निश्चय किया, और अगले दिन सुबह सुबह वह फिर से वहाँ पर पहुँच गया, वह यह देखकर फिर से आश्चर ये चकित रह जाता है, कि इस बार चीटियों ने एक और नई जगह पर अप मिट्टी की बनी हुई है, मैं इनको बार बार यहां से भगाने की कोशिश कर रहा हूँ, और यह वही पर अपना घर बना लेती है, क्या इनको पता नहीं है कि मैं इन्हें यहां पर कभी भी बसने नहीं दूँगा, यह चीटी है, दिखने में इतनी छोटी है, लेकिन फिर कुचलने के बाद जब वह अपने अहंकार से बाहर आया तो उसने देखा कि गुस्से में उसने उन चीटियों को कितनी क्षती पहुचा दी है। पहारी पर पहुच जाता है। आज उसके मन में उन चीटियों के प्रतिश्रद्धा का भाव था, दया का भाव था। आज वह उनकी मदद करना चाहता था। और जब वह वह वहां पर पहुचा तो चीटियां फिर से अपने नए घर को बनाने में जुटी हुई थी। उसने ब मातं से आठा खिलाता। साथ दिन के बाद वह उवक उस महात्मा के पास पहुचकर हाथ जोड़ कर बोलता है कि हे महात्मा जी मुझे माफ कर देना। मैंने उन चीटियों का घर तबाह करने के लिए बहुत कोशिश की। मैंने उनका घर तबाह किया भी। एक बार नहीं चा बाहर निकाल सकते हैं। लेकिन मुझे इसका कोई दुख नहीं है। बताओ कि आखिर तुम उन चीटियों का घर तबाह क्यों नहीं कर सके। वह चीटियां तो छोटी छोटी हैं और तुम इतने विशाल हो फिर भी तुम उन चोटी छोटी चीटियों का घर तबाह नहीं कर पाए। और उसी दिन से मैंने उनको नुकसान पहुचाने की बजाए उनकी सहायता करनी शुरू कर दी यह सुनकर उस महात्मा ने कहा कि यही तो सीखने की बात है एक छोटी सी चीन्टी हमें जीवन का संदेश दे जाती है मैंने तुम्हें उन चीटियों का घर तबाह करने के लिए नहीं भेजा था मैंने तुम्हें भेजा था ताकि तुम उन चीटियों से कुछ सीख ले सकूँ तुम्हें क्या सीख मिली उन चीटियों से? क्या मुझे बता सकते हो? यह सुनकर उस युवक ने पूरी कहाणी बया कर दी पूरी कहाणी सुनने के बाद महात्मा ने मुस्कुराते हुए कहा कि बेटा तुमने जो महसूस किया, मैं वही तुम्हें दिखाना चाहता था वो ये थी कि तुमने कितनी ही बार उनके घर को तोड़ने की कोशिश की कितनी ही बार प्रयास किया कि उनका घर तबाह हो जाए लेकिन वह हर बार अपना नया घर बना लेती थी उन्होंने कभी भी हार नहीं मानी अगर वह हार मान लेती तो चीटियां तुम्हें वहाँ पर नहीं मिलती जब एक छोटी सी चीटी अपने विश्वास और मेहनत से इतने बड़े आदमी का दिल बदल सकती है तो तुम तो इनसानों का मन बदल ही सकते हो अपने जीवन में अपनी किसमत न बदलने का कोई कारण तुम्हारे पास नहीं बचता जीवन कार्यशीलता का नाम है, कर्मशीलता का नाम है लेकिन हम मनुष्य एक दो बार हार मिलने पर ही तूट जाते हैं हताश हो जाते हैं और फिर जीवन में प्रयास ही नहीं करते और कुछ लोग दो अपनी जिन्दगी को खत्म करने पर उतारू हो जाते हैं लेकिन जानवरों में तुमने एक बात देखी होगी कि वह अपना जीवन खुद से कभी खत्म कर ही नहीं सकते हैं तुमने कभी नहीं सुना होगा कि किसी जानवर ने आत्म हत्या कर ली। चाहे वह जानवर कितना ही भूखा क्यों ना हो, कितना ही दुखी क्यों ना हो। लेकिन वह अपने जीवन के लिए हमेशा संघर्ष करता रहता है। लेकिन वहीं पर दूसरी तरफ हम मनुष्य एक दो बार हताश होने पर ही अपना जीवन खत्म कर लेते हैं। जीवन तो कर्म करने का नाम है। इसलिए मृत्यू से पहले कर्म करना कभी मत छोड़ना। क्योंकि मृत्यू के बाद तो तुम परम विश्राम में चले ही जाओगे। तो उससे पहले कर्म करना क्यों छोड़ रहे हो। क्यों हताश हो रहे हो। अगर तुम्हारा एक घर तूट गया है तो दूसरा घर बनाने का प्रयास करो। कोशिश करो और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। ये तुम उन चीटियों से देख चुके हो। देखने में तुम से कितनी छोटी है वह चीटियां और तुम इतने बड़े हो। लेकिन उनका मन तुम्हारे मन से इतना बड़ा है, इतना विशाल है, इतना द्रिड संकल्प है कि इतनी बार घर तूटने पर भी उन चीटियों ने कभी हार नहीं मानी। हम प्रयास करना भी छोड़ देते हैं, लेकिन तुम खुद सोचो कि बार बार प्रकृति हमें दुख पहुंचाएगी, नुकसान पहुंचाएगी, लेकिन कब तक पहुंचाएगी, अगर हम बार बार फिर से उठकर फिर से नया प्रयास करते रहेंगे, तो प्रकृति भी हमा को तबाह करने के लिए पहुंचे थे लेकिन बाद में तुम्हें उन चीटियों को अनाज और आटा देने लगे, तुम ही उन पर क्रिपालू हो गए, क्यों हुए, क्योंकि तुमने देखा कि वह चीटियां हार ही नहीं मान रही है, इसी तरह अगर तुम भी अपने जीवन मे कभी हार नहीं मानोगे तो एक ना एक दिन ये प्रकृती तुम्हें वह सब कुछ देगी जो तुम अपने जीवन में पाना चाहते थे इसलिए हमेशा याद रखना हमें बिना रुके बिना ठके और बिना परिणाम की चिंता के बस कार्य करते जाना है और दूसरा यह कि एक ना एक दिन प्रकृती तुम्हारे उस कर्म का परिणाम तुम्हें जरूर देगी तो दोस्तों कैसी लगी आपको यह कहानी आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और अच्छी लगी हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना तो चलिए मिलते हैं ऐसी ही कोई नई कहानी में कोई नए मैसेज के साथ तब तक के लिए अपना खयाल रखें धन्यवाद